दोस्तों Magic Show जैसे ही Magic Show का नाम लेते हैं हमारे सामने कई प्रकार के Magic आने लगते हैं लेकिन आपको क्या लगता है कि Magic Show करने वाले लोग सच में Magic करते हैं कभी अपनी टोपी से कबूतर निकाल लेते हैं कभी बॉक्स में लड़की को बंद करते हैं और लड़की गायब हो जाती है कभी खुद एक धंडी के साहरे हवा में खड़े हो जाते हैं कभी घ्या तो कभी घ्या बच्चों को उलू बनाने का ये असान तरीका है जब कभी बच्चे जिद करते हैं तो उन्हें अपने पापा मम्मी माजिक शो दिखाने के लिए ले जाते हैं और देखते देखते माता पिता को भी काफ़े इंट्रोस्ट आने लगता है क्या करें जादू का खेली ऐसा है लेकिन अगर आप भी इस जादू के खेल को सच मानते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है जिससे देखने के बाद आप शायर इस पर यकीन न करें क्योंकि इस वीडियो के जरीए हम आपको जादू करने वाले जादूगरों के राज बताएंगे तो दोस्तों आगे की पूरी वीडियो देखने के लिए सबसे पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दें इस जादू में दो जादूगर हैं जो एक स्क्रीन से एक नहीं बलकि दो दो लड़कियों को बाहर निकालते हैं लेकिन इस जादू में सिर्फ यही ट्रिक नहीं है। इस जादू में जादू कर बलून को भी स्क्रीन के अंदर डाल देते हैं और फिर उसी में से दो छत्रियां भी बाहर निकाल लेते हैं। गौर से इसे देखने पर पता चलता है कि जादोगर बलून को स्क्रीन के बहुत करीब ले जाता है और फिर वो उस बलून को किसी तरह से फोड़ देता है और उसे समय स्क्रीन पे वो बलून दिखाया भी जाता है और ध्यान से देखने पे वो फूटा हुआ बलून गिरता हुआ दिखाई भी देता है लेकिन दूर से लोगों को ये दिखाई नहीं देता और अब अगर हम स्क्रीन में से छत्रे निकालने वाले किस्से को गौड से देखेंगे तो ये दिखाई भी देता है कि वो छत्रियां पहले से ही उनके हाथ में थी जो कि जादूगरों ने बहुत ही चालाकी और तेजी से बाहर निकाल ली और वो हमें दिखा नहीं जिसे बाद में उन्होंने इस स्क्रीन के एकदम नजदीक ले जाकर खोल दिया और अब दोस्तों बारी आती है लड़कियों को स्क्रीन से बाहर निकालने के जब एक जादूगर बड़ा सा कपड़ा स्क्रीन के सामने लाता है तो जैसा कि हम देख सकते हैं कि उसी के पीछे से दोनों लड़कियां घुसकर नीचे बैटकर स्टेज पर आती हैं और वो हमें दिखाई नहीं देती और जैसे हैं जादूगर उस बड़े से कपड़े को उपर करता है तो एक लड़की फॉरन खड़ी हो जाती है और क्योंकि जादूगर उने अभी भी वो कपड़ा पूरी तरीके से हटाया नहीं है तो इसलिए हमें वो दूसरी लड़की नजर नहीं आती और जादूगर उने उस दूसरी लड़की को छुपाने की बहुत कोशिश की लेकिन अगर आप पॉल्स करके इस वीडियो को देखेंगे तो आपको दूसरी लड़की के पैर भी इस लड़की के पीछे नजर आएंगे लेकिन जब पहली लड़की को उस कपड़े में वापस लपेटते हैं तो दूसरी लड़की फॉरन खड़ी हो जाती है और फिर जादोगर कपड़ा हटा देता है और हमें दोनों लड़कियां दिखाई देती हैं और इस तरह से जादोगर बहुत ही पेचीदा माजिक ट्रिक के वाली पूरी करते हैं नमबर तू दोस्तों साइमन टायरों जर्मनी के एक बहुत बड़े जादूगर हैं इनके जादू की ट्रिक्स दूसरे जादूगरों से काफी अलग और अनोखी होती है क्योंकि ये ज्यादतर ट्रिक्स अपने आईपैड पर करते हैं किसी चीज को आईपैड से बाहर निकालना और उसे वापस फिर से अंदर डालने जैसे कमाल के ट्रिक्स जो हम कभी सोच भी नहीं सकते वो वैसे ट्रिक्स करते हैं ये अपने आईपैड में जादू दिखाने के लिए काफी अलग तरह की पोस्नलाइजड आप्स का इस्तिमाल करते हैं जिसमें वो जादू बिल्कुल असली लगता है लेकिन आज हम आपको उन जादू के सीक्रेट्स बताएंगे जो आपने कहीं नहीं देखेंगे सबसे पहले आप देखेंगे कि किस तरह से साइमन अपने आईपैड पर एक बियर टैब लगा देते हैं और उसे चालू कर देते हैं जिसमें से बियर निकलना शुरू हो जाती है देखने पर ये ट्रिक बहुत ही गजब और कमाल की लगती है लेकिन इसे करने का सीक्रेट्स साइमन के जैकेट में ही होता है दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि ये लोग कोठिंग क्यों पहनते हैं ये जादू कर टीशोट क्यों नहीं पहनते क्योंकि यही इनका हत्यार होता है इन सभी ट्रक्स को करने का जियां दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि साइमन के जैकेट में एक पाइप छुपा हुआ होता है जो साइमन उस बियर पाइप से जोड़ देते हैं और उस पाइप का दूसरा एंड उनकी जैकेट के पॉकेट में एक बियर बैग से जुड़ा हुआ होता है जैसे वो बियर वो पाइप से बाहर निकालते हैं लिकिन देखने पर ऐसा लगता है कि यह बियर सच मुच में साइमन के आईपाड से ही निकल रही है तो क्यों दोस्तों अगर आपको भी पहली नजर में देखकर ऐसा ही लगा कि साइमन सच में बियर अपने टाब से ही निकाल रहे हैं तो हमें कॉमेंन सेक्शन में यस लिखकर ज़रूर बताईएगा दोस्तों साइमन इस ट्रेक में ओडियन्स को एक छोटी टेनिस बॉल की फोटो दिखाते हैं और फिर उसे एक असली टेनिस बॉल का साइज का बनाने तक वो जूम करते हैं और फिर वो उसे हाथ से स्क्रीन से बाहर निकाल लेते हैं जो एक असली टेनिस बॉल होता है यह एप में पहले से ही सेटिंग की गई थी और उसी वक्त साइमन ने अपने जैकेट में से चालाकी से वो बॉल निकाल ली और हमें ऐसा लगा कि बॉल उन्होंने सीधे अपने आईपैड से निकाली है और कुछ दिर बाद वो उस बॉल को वापस आईपैड में डालने की भी दोस्तों इस ट्रिक में साइमन अपने आईपैड से अपने एक दोस्त को वीडियो कॉल करते हैं और कैमरे के जरीए वो अपने दोस्त के सर पर दूद के गलास से दूद गिरा देते हैं देखने वालों को ऐसा लगता है कि सच में साइमन दूद कैमरे से निकाल कर उनके सर गिरा रहे हैं और इसका सीक्रेट भी काफ़े दिल्चस्प है इस ट्रिक में साइमन जो गलास इस्तिमाल करते हैं वो उसी का कमाल है ये एक बहुत अलग तरह का गलास है जिसे साइमन ने अपनी माजिक ट्रिक्स को करने के लिए ही डिजाइन करवाया है इस गलास के अंदर प और साइमन के दोस्त वाला वीडियो तो पहले से ही रेकॉर्ड किया गया है। लेकिन देखने पर ऐसा लगता है कि दूद सच में कैमरे से होकर वाइफाई के नेटवर्क के जरीए साइमन के दोस्त के सर पर गिर रहा हो। दोस्तों ये ट्रिक खतरनाख होने के साथ साथ आपको उलजहन में भी डाल सकते हैं। इस ट्रिक में आप देख सकते हैं कि किस तरह एक आदमी पूरी ताकत से अपने सर पर ड्रिल मशीन चला रहा है हलनकि उसे एक खरोच तक नहीं आते। मानों उसकी बोड़ी स्टील की बनी हो और उसे कोई फरकी न पढ़ रहा हो। असल में दोस्तों ये ट्रिक बहुत ही साफधानी और समझदारी से करनी पड़ती है और इसका सीक्रेट ये है कि जादूगर जो ड्रिल बिट यूज़ कर रहा होता है वो कोई आम ड्रिल बिट नहीं होती है। इस ड्रिल बिट का सेरा नुकीला नहीं होता वो उपर से सपार्ट होता है जिससे वो जादूगर के शरीर के पार नहीं जा सकती लेकिन बहुत ही ज्यादा जोर लगाने पर शायद ये उसके शरीर में घुश सकती है। कपड़े बदल लेती है जिससे देखकर हम सब दंग रह जाते हैं और आज भी इस जादू का राज किसी को नहीं पता लेकिन आज हम आपको इस जादू का राज बताने वाले हैं। आसान होता है और ये कपड़े वेलक्रो या फिर हुक की मदद से खुल जाते हैं। जिससा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं इस लड़की को देखकर ऐसा लगता है कि उसने कई सारे कपड़े पहने हुए हैं। क्योंकि यार इतना मोठा जैकेट तो कोई नहीं पहनता और वीडियो के एंड में तो ये एकदम पतली सी लगने लगती है। और इस वीडियो में आप देख सकते हैं किस तरह ये लड़की अपने ब्लाक ड्रेस को निकाल कर चुपाने की कोशिश कर रही है। और इस जादू को करने के लिए काफी फूरती और काफी चालाकी की जरद भी पड़ती है। क्योंकि चंद सेकेंड में ही जादूगरों को लोगों को बता लगे बिना ही कपड़े बदलने पड़ते हैं। और फटा-फट उन्हें चुपाना भी पड़ता है जो इस लड़की ने बहुत बक्खू भी किया। Magic of Science दोस्तों ये अगली magic trick फिजिक्स के नियमों पर अधारित है। जिसमें magician पानी भरे हुए ग्लास को उल्टा करता है और इसमें से पानी बहर नहीं निकलता। और दोस्तों वैसे आखिर कार ये तो सिर्फ शुरुआत है अब देखिए असली magic। cardboard का टुकड़ा हटाने के बाद भी पानी ग्लास से बाहर ने निकलता। इसके बाद magician तीन तक गिंती करता है और पानी वापस बाल्टी में डाल देता है। तो आखिर जादुगर ने ऐसा किया क्या ये समझने के लिए पहले आपको उस ग्लास को गौर से देखना होगा। आप देखेंगे इसके तल के पास एक छोटा सा छेद बना हुआ है जिसे उंगली या अंगूठे से बंद किया जा सकता है। अगर आप इसे बंद नहीं करेंगे तो पानी बाहर गिर जाएगा जो कि एलिमेंटरी फिजिक्स है। इसके अलावा इसमें जादुगर कार्डबोर्ड के उपर एक गोला कार प्लास्टिक का धक्कन चुपाय होता है। ये ढखकन नीचे लगाय हुए जादुगर ग्लास के तल के पास बने च्छेत को दबाय रखता है। इस ट्रिक को करने के लिए आपको एक बड़ा सा कोट या फिर जैकेट लेना होगा जिसके अंदर आपको एक कस्टम मेड फ्रेम डालना है। अगर आप चाहें तो ये फ्रेम एक हैंगर की मदद से घर पे खुद भी बना सकते हैं। इसके बायाद आपको एक हाथ में ये फ्रेम पकड़ना है और अपनी गर्दन नीचे करनी है। कोट के अंदर लगा ये फ्रेम आपके कंधों को ऊपर उठा कर रखेगा और देखने वालों को लगेगा जैसे आपकी गर्दन नीचे गिर गई है। तो दोस्तों इन ट्रिक्स में से आपको कौन सी ट्रिक सबसे ज्यादा अच्छी लगी हमें कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर बताएं। और दोस्तों अगर आप भी यही चाहते हैं कि इस वीडियो का दूसरा पार्ट हम जल्द से जल्द आपके लिए लेकर आएं तो हमें कॉमेंट सेक्शन में यस लिखकर जरूर बताएं। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो इससे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेर करें और साथी हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ठाकि आगे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन्स आपको मिलें सबसे पहलें। आन्यवाद।